हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सभी के रोज़े बहुत अच्छे से गुजर रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रोज़े भी बहुत अच्छे से गुजर रहे हैं। आज मैं आप लोगों के साथ में ना Ramadan Preparation शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा क्विक एंड ईजी रेसिपीज़ होंगी और हमारी रमज़ानों में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं शमी कबाब की रेसिपी से। तो मैंने वन के जी साफ बोटी का गोश्त ले लिया है और उसको मैंने अच्छे से वॉश करके ना कुकर में डाल दिया है। और अब मैं यहाँ ले रही हूँ कुछ खड़े गरम मसाले। तो गरम मसालों में मैंने लिया है वन टेबल स्पून ज़ीरा, वन टीस्पून काली मिर्चें, दस से पंद्रह मैंने लौंगे ली हैं, तीन बड़ी इलायची, हाफ जायफल और तीन जावित्री के फूल और दो दालचीनी के टुकड़े और चार मैंने तेज़ पत्ते ले लिए हैं खुशबू के लिए और वन टेबल स्पून मैंने कुटी हुई लाल मिर्च, बीस से पच्चीस लहसुन की कलियाँ और दो बड़े टुकड़े मैंने अदरक के ले लिए हैं और नमक ले लिया है टेस्ट के हिसाब से और पानी डाल दिया है। और अब मैं इसको लीड लगा कर रख दूँगी पकने के लिए। तो इसके अंदर ना ही मैं प्याज डालूँगी और ना ही मैं इसके अंदर हल्दी और ना ही धनिया डालूँगी, क्योंकि शमी कबाब का जो कलर है ना, अपना ही जो ख़ुद का ब्राउन कलर होता है ना, वो बहुत ही ज़्यादा जो है ना अट्रैक्टिव लगता है और जो है ना उसी का टेस्ट ज़्यादा बेहतर है। तो आप इस तरह से ना मेरी तरीके से एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आप ख़ुद जो है ना मुझे बोलेंगे कि हाँ वाकई आपकी बहुत ही ज़्यादा ना टेस्टी रेसिपी है, शमी कबाब आपके बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। और देखिए गोश्त को मैंने अच्छे से गला लिया है, इतना गला लिया है ताकि गोश्त जो है ना बिखरना जो है ना लगा है। और मैंने हाफ़ के जी ली है चने की दाल और इसको मैंने भिगोया नहीं था, सिर्फ वॉश करके ना मैंने साइड में रख दिया था इसको, और ये भी मैंने इसके अंदर डाल दी है। और अब मैं डालूँगी इसके अंदर पानी और इसको मिक्स कर कर जो है ना मैं रख दूँगी लीड लगाकर पकने के लिए। ये देखिए तो जो थोड़ी बहुत कसर रह गई है ना गोश्त में, वो दाल के साथ में पूरी हो जाएगी। गोश्त जो है ना बहुत अच्छे से गल गला हुआ होना चाहिए। मैंने मिक्सर में जो है ना पिसा हुआ गोश्त नहीं लिया है, मैंने बोटी का गोश्त लिया है। इससे क्या होता है कि हमारे कबाब जो है ना रेशेदार बनते हैं। और जब जैसे अच्छे से जो है ना दाल गोश्त बनकर मतलब बिल्कुल पककर अच्छे से तैयार हो गया था, तो जो है ना मैंने इसको जो है शमी कबाब के मिक्सचर को जो है ना सिल बट्टे पर जो है ना पीस लिया है। मैंने मिक्सर ग्राइंडर पर नहीं पीसा, क्योंकि अगर मैं मिक्सर ग्राइंडर में पीसती ना तो जितने भी इसके रेशे हैं ना वो ब्लेड से कट जाते और फिर हमारे कबाब जो है ना फिर वो रेशेदार नहीं बनते, जो कि हमें जो है फिर उतने अच्छे नहीं लगते हैं खाने में और टेस्ट भी जो है ना फिर जो है ना इसका बदल जाता है। तो बस मैंने सिल पर जो है सारे शमी कबाब के बैटर को जो है पीस लिया है। और फिर अब मैंने डाले हैं इसके अंदर कुछ मसाले। तो दो से तीन मीडियम साइज़ की मैंने प्याज बारीक चॉप करके ले ली थी, हरी मिर्च और, और धनिया और पुदीना, और दो मैंने अंडे ले लिए हैं। अंडे मैंने जो है ना अपने मेजरमेंट के हिसाब से लिए हैं, जैसे कि मेरा वन के जी गोश्त था तो उसके हिसाब से मैंने जो है दो अंडे ले लिए हैं। अगर आप हाफ़ के जी के बनाएं तो एक अंडा डाल लें। और ये सारी चीज़ें डालकर ना मैंने इस बैटर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब मैं देखिए मीडियम साइज़ के जो है ना शेप में बना रही हूँ कबाब। और इन सभी कबाबों को जो है ना अच्छे से मतलब मैं बना लूँगी। और करीब मेरे जो है ना बयालीस तैंतालीस जो है कबाब बन गए थे बहुत अच्छे से। और इस तरह से बनाइए, बहुत ही ज़्यादा ना टेस्टी बनेंगे। और ये जो शामी कबाब की मैं रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ ना, यही रियल है। बाकी इसमें जैसे कि आप डाल लो हल्दी, धनिया या प्याज, उससे मुझे उतना अच्छा ना टेस्ट नहीं आता है। सारे बैटर को पीसने के बाद में अगर डालो तो वही ठीक रहता है। और ये मुझे स्टोर करने हैं। और रमज़ानों में ना मेरे यहाँ जो है शमी कबाब बनते ही बनते हैं और मेरे ख़याल से हर घर में बनते हैं। और ये बहुत ज़्यादा जो है ना हेल्पफुल रहते हैं। तो इन सारे शामी कबाब को जो है ना मैं फ्रीज़र में रख दूँगी स्टोर करके फ्रीज करने के लिए। तो ये देखिए तीस कबाब जो है ना मेरे इस डब्बे में आ गए हैं। और उसमें जो है मेरे ते बारह तेरह कबाब आ गए थे। ये देखिए, और यहाँ मैंने रख दिया है इनको फ्रीजर में। सभी कबाब जो है बन गए हैं। अब यहाँ मैं तैयारी कर रही हूँ चटनी वगैरह की। तो ये जो मैं बथुआ लेकर आई थी अपने पिछले vlog में मैंने आपको दिखाया था, ये भी मैंने साफ़ कर लिया है। पुदीना साफ़ कर लिया है, धनिया रह गया था तो इसको भी देखिए मैंने साफ़ कर लिया है। प्याज को मैंने जो है अब लंबे लंबे स्लाइस में जो है ना मैंने कट कर लिया है। और अब मैं करूँगी प्याज को फ्राई। प्याज फ्राई करनी है, गोल्डन फ्राई करूँगी। और प्याज अगर हम फ्राई करके रखते हैं ना तो ये भी बहुत ज़्यादा ना हमारी हेल्प करती है। तो मैंने वन के जी जो है रिफाइंड ले लिया है और उसको जो है ना अब अच्छे से मतलब मैंने गरम कर लिया। और उसके बाद में मैंने प्याज डाल दी है सभी। और ये करीब मेरी दो किलो प्याज होगी। और मैंने इसको जो है ना प्याज को जो वो किया था ना कद्दूकस कर लिया था मैंने। और ये एक ही साइज़ की जो है ना प्याज है। और अब यहाँ मैंने निकाल लिए हैं, जब तक मेरी प्याज ब्राउन होती है, कुछ खड़े गरम मसाले, क्योंकि मुझे गरम मसाला पाउडर ना बनाना है। तो गरम मसाले पाउडर में मैं आपको बता देती हूँ सभी चीज़ें। पचास ग्राम मैंने ली काली मिर्चें, चालीस ग्राम मैंने बड़ी इलायची ली, तीस ग्राम मैंने लौंग ली, लौंगे ली हैं और चालीस ग्राम मैंने सफ़ेद इलायची और आठ से दस मैंने स्टार अनीज़ लिए हैं, तीन जायफल और एक ते, टेबल स्पून मैंने लिए हैं अजवाइन और पचास ग्राम मैंने जो है ज़ीरा लिया है और वन एंड हाफ टेबल स्पून मैंने लिया है साबुत धनिया और बीस तेज़ पत्ते और पच्चीस दालचीनी।
पच्चीस ग्राम दालचीनी मैंने ली है और पच्चीस ग्राम ही मैंने जावित्री ली है, जावित्री ली है और one and half table spoon मैंने ली है ली है सौंफ। और आप जो है ना दस से बारह पीपली भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास नहीं थी तो मैंने नहीं डाली। अब ये सारे मसाले मैंने निकाल कर जो है ना रख दिए हैं अंदर एक साइड में, जब तक जो है ना मेरी प्याज अच्छे से जो है ना गोल्डन फ्राई हो गई थी। तो ये देखिए प्याज अच्छे से गोल्डन फ्राई हो गई है और इसको फ्राई करने के बाद में ना मैं एक, मैंने एक बड़ी सी प्लेट में निकाल लिया है और इसको मैंने जो है ना फैला दिया है ताकि जो प्याज है ना आपस में जुड़े नहीं, मतलब मिल नहीं जाए। अगर फैलाती नहीं ना तो फिर ये आपस में जो है ना जुड़ जाती है, चिपक जाती है, तो फिर मतलब सही नहीं रहती है। तो इसको अच्छे से मैंने फैला दिया है। और अब जितने भी मैंने ये गरम मसाला बनाने के लिए ना मसाले लिए थे वो मैं आ गई हूँ इनको ड्राई रोस्ट करने के लिए। तो मैंने सबसे पहले क्या किया कि मैंने धनिया और ज़ीरा जो है पैन में डाल दिया है और पैन मैंने इतना गर्म किया कि आप आराम से जो है ना उसको पकड़ सकते हो, मतलब बहुत ज़्यादा मैंने इसको हीट नहीं किया है। और तेज़ पत्ता जो है ना मैंने वो सीज़र की हेल्प से कट कर लिए हैं। अगर मैं साबुत डालती ना तो फिर वो रोस्ट करने में ना थोड़ा सा दिक्कत करते, गिरते इधर उधर, तो इस वजह से मैंने उनको बारीक बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। अब आराम से जो है ना ये सारी चीज़ें रोस्ट हो जाएंगी और जितने भी बाकी के मसाले थे वो सारे मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। अब सभी को एक साथ जो है ना रोस्ट करना है, ना ही तो इनका कलर चेंज करना है और ना ही इनको बहुत ज़्यादा जो है ना भूनना है। तो ये मसाला जब मैं रोस्ट कर रही थी तो बहुत ही कोई ज़्यादा प्यारी सी जो है ना खुशबू आ रही थी, बहुत ज़्यादा, बहुत अच्छी सी। और साथ ही साथ में मैंने यहाँ अपना फिफ्टी ग्राम जो है ना ज़ीरा ले लिया है, उसको भी मैंने रोस्ट कर लिया है क्योंकि मुझे बनाना है ज़ीरा पाउडर, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। और अब मैंने जो है ना चाट मसाले के लिए कुछ मसाले निकाल लिए हैं। तो मैंने एक कटोरी लिया था धनिया और एक कटोरी ही मैंने लिया था ज़ीरा, पंद्रह से बीस मैंने ली थी बड़ी इलायची और हाफ़ कटोरी मैंने ली थी काली मिर्ची। ये सारी चीज़ें भी जो है मैंने ड्राई रोस्ट कर ली हैं अच्छे से, मतलब मैंने इनको भून लिया है और रख दिया है मैंने सभी चीज़ों को एक साइड में। ये सब करते करते ही जो है ना सहरी का वक्त हो गया था, क्योंकि ये जो क्लिप है ना मेरी वीडियो है तो ये मेरा जो है सेकंड सहरी का है, मतलब मैंने फ़र्स्ट रोज़े से ही अपनी ये प्रिपरेशन जो है ना स्टार्ट कर दी थी, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको अपने कई vlog में बता चुकी हूँ कि मेरी रमज़ान में ना कोई भी किसी भी तरह की कोई प्रिपरेशन नहीं हुई थी और किस रीज़न से नहीं हुई थी वो भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। तो जो है ना फिर मतलब मुझे बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई फ़र्स्ट रोज़े को सारा कुछ मतलब करने में ना, बहुत ज़्यादा मतलब उलझन सी हुई, लेकिन यह है कि हाँ सब कुछ मैनेज करना पड़ा और मैंने किया। तो खैर ये जो है देखिए सहरी का वक्त हो गया था, तो यहाँ मैंने जो है ना कबाब आप लोगों को सेक कर दिखाने ही थे फ्राई करके। तो सहरी का वक्त हो गया था, तो मैंने यहाँ देखिए सहरी के लिए कबाब फ्राई कर लिए हैं और आप लोगों को भी मैं दिखा रही हूँ कि एकदम जो है ना क्रिस्पी और एंड करारे से बने हैं और बहुत ही कोई ज़्यादा इनका जो है ना अच्छा सा कलर आया है। जैसे कि अगर मैं इसमें धनिया और हल्दी और प्याज वगैरह डालती ना तो फिर उतने अच्छे से जो है ना इसका कलर नहीं आता, क्योंकि हाँ, ये जो है ना शमी कबाब में जो खुद का अपना ब्राउन सा कलर होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा नेचुरल होता है और एक अट्रैक्टिव होता है, मतलब अच्छा लगता है यही लुक, मुझे यही कलर अच्छा। तो जी मैंने सभी चीज़ें ना आपको बहुत ही आसान तरीके से बनानी बताई हैं। अगर थोड़ा सा भी बताने में ऊपर नीचे हो गया हो तो प्लीज़ इसको इग्नोर करें। तो बनाने में जितनी आसान है ना उतनी ही ज़्यादा टेस्टी और उतनी ज़्यादा खुशबूदार ये मसाले हैं। तो प्लीज़ इसको एक बार जो है ना ट्राई करें और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो मेरी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अब मैंने आपको दिखाया कितनी करारी सी जो है हमारी प्याज फ्राई हो गई है, क्रिस्पी सी बिल्कुल। तो यहाँ मैं जो है ना ये है नेक्स्ट डे, सहरी वगैरह हमारी हो गई है और फिर उसके बाद मतलब सुबह का टाइम है, तो मैं सुबह से ही लग गई थी अपने सारे मसालों को ग्राइंड करने करने में। और मैंने सोचा चलो मसाले ग्राइंड करने से पहले जो है ना ये इमली का जो गूदा मैं लेकर आई हूँ खट्टी मीठी चटनी बनाने के लिए, तो इसको जो है ना मैंने न्यू पैन में पानी गरम कर लिया है। और एक मैंने जो है ना मतलब वो बता रही हूँ ट्रिक्स आपको कि ये जो स्टिकर लगे हुए होते हैं ना, अगर गरम बर्तन पर ही छुटा लो ना तो वो सही रहता है। तो मैं उन्हें नाखून से छुटा रही थी तो वो मेरा जल रहा था, तो फिर मैंने नाइफ़ की नोक से जो है ना नाइफ़ की हेल्प से उसको छुटा लिया है। तो बस इमली का गूदा मैंने रख दिया है भीगने के लिए। और यहाँ जो जो है ना सबसे पहले मैंने मसाले ग्राइंड करने स्टार्ट कर दिए हैं। तो मैंने सबसे पहले जो है ना ज़ीरा ज़ीरा पाउडर बना लिया है और अब मैं बना रही हूँ गरम मसाला पाउडर। तो ये देखिए सारे गरम मसाले जो है ना मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। और ये मैंने जो जायफल लिए हैं ना तीन, तो इनको जो है ना मैंने इनका जो है ना मैंने टुकड़ों में कर लिया, मतलब इनके टुकड़े कर लिए हैं। अगर मैं साबुत ही डालती ना जार के अंदर तो ब्लेड्स जो है ना टूटने का भी डर रहता है। और ये देखिए बहुत ही जो है ना बारीक सा हमारा गरम मसाला पाउडर बनकर हो गया है रेडी, बिल्कुल मार्केट जैसा। लेकिन हाँ खुशबू और टेस्ट जो है ना मार्केट से सौ गुना ज़्यादा है। और बस गरम मसाला मैंने ग्राइंड कर लिया है और साथ ही साथ अब मैंने जो है ना ये चाट मसाला का जो मैंने मसाला निकाला था, मसाले निकाले थे वो डाल दिए हैं। चाट मसाले के मसालों में साथ में ही जाएगा एक कटोरी मैंने डाला इसके अंदर अमचूर पाउडर, हाफ कटोरी मैंने इसके अंदर अंदर जो है ना डाला डेली का नमक, जो वाइट सॉल्ट, सफ़ेद नमक और हाफ़ कटोरी ही मैंने डाला इसके अंदर ब्लैक नमक, ब्लैक सॉल्ट और वन टीस्पून मैंने इसके अंदर हींग हींग ऐड किए और ये सारी चीज़ें डालकर अच्छे से मैंने ग्राइंड कर लिया है। और ये देखिए चाट मसाले का कलर जो है ना आप देख सकते हो कितना कोई प्यारा सा आया है और इसका टेस्ट जो है ना सच में बहुत ही कोई ज़्यादा ज़बरदस्त है। तो बस चाट मसाला मैंने पीस कर जो है ना ग्राइंड कर लिया है और उसका जो जार है ना वो मैंने अलग रख दिया है। अब मुझे जो है ना कुटी हुई लाल मिर्ची भी बनानी थी तो मेरा जो चॉपर है ना वो जो है ख़राब हो गया है मतलब टूट गया है। तो वो जो है ना मतलब अच्छे से जो है काम नहीं कर रहा है। तो मैं जो है ना दूसरे ग्राइंडर में जो है मैंने ये देखिए रेड चिली फ्लेक्स बना लिया है, कुटी हुई लाल मिर्चें। तो नीचे से मैंने दो चार बार इसको चलाया, उसके बाद में सब प्लेट्स में कर लिए थे और जो साबुत मिर्चें रह गई थी ना वो बाद में डालकर मैंने हल्की दरदरी सी ग्राइंड कर ली हैं। तो एक काम हमारा ये निपट गया है। अब मैं बना रही हूँ ग्रीन चटनी धनिए पुदीने की, जो कि हमारी जो है पकौड़ों में, पकौड़ियों में और जो है दही भल्लों में और मतलब किसी भी चीज़ों में आप जो है ना इसको यूज़ कर सकते हैं। खाने में बहुत ही कोई ज़्यादा टेस्टी होगी। तो एक गड्डी धनिया, एक गड्डी मैंने पुदीना ले लिया था, एक मुट्ठी मैंने ली है हरी मिर्चें और मैंने खूब बहुत सारा जो है ना इसके अंदर ज़ीरा डाला और नमक और उसके बाद मैं डालूँगी खट्टेपन के लिए गूदा। आप चाहो तो इसमें दो से तीन या एक जितना भी आप खट्टा खा सकते हो उस हिसाब से आप जो है इसके अंदर नींबू ऐड कर सकते हो या जो है आमचूर पाउडर और मैं डाल रही हूँ या इसमें इमली का गूदा, क्योंकि जो है ना इससे चटनी का कलर जो है ना बहुत जो है अच्छा बना रहता है, एकदम एकदम जो है ना ग्रीन रहती है, कलर नहीं चेंज होता है। और फिर मैं थोड़ा सा इसके अंदर जो है ना अमचूर पाउडर भी डालूँगी। तो देखिए यहाँ मैंने ना इमली का पल्प निकाल लिया है और ये देखिए जो है ना जार जो है ना बहुत ज़्यादा ही मतलब ओवर हो गया है, फुल हो गया है। तो देखिए थोड़ा सा मैंने इसके अंदर पानी डाला और वन टीस्पून के करीब मैंने इसके अंदर डाला अमचूर पाउडर और बस अब मैं इस चटनी को जो है ना ग्राइंड कर लूँगी। देखिए चटनी हमारी ग्राइंड हो गई है, अच्छे से पिस गई है और ये देखिए कितना कोई प्यारा सा कलर आया है और इसको जो है ना मैं इस जार में कर रही हूँ। तो ये कांच का जार है, कांच के जार में जो है ना ये चीज़ें बहुत सही रहती हैं और ट्रांसपेरेंट रहती हैं, तो मुझे ना बहुत ही कोई ज़्यादा जो है ना पसंद है, बहुत अच्छी लगती है मुझे। कांच के जो ये बॉटल्स वगैरह होती हैं, जार वगैरह होते हैं। तो देखिए इसमें मैंने चटनी कर ली है, थोड़ी सी जार के अंदर रह गई है तो वो मैं किसी और डब्बे में जो है कर लूँगी। तो यहाँ देखिए अब मैं बना रही हूँ लाल मिर्च की चटनी।
जो कि मेरी फेवरेट है और ये बहुत सारी चीज़ों में आपके जो है ना यूज़ में आएगी और बहुत हेल्प करेगी। जैसे कि दही फुल्की बनानी हो ना तो मैं इसी चटनी का इस्तेमाल करती हूँ और ये मेरी ख़ास मेरी फेवरेट जो है ना चटनी है और इसी से जो है मैं दही फुल्की बनाती हूँ जो कि बहुत ही कोई ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो यहाँ मैंने लाल मिर्ची ले ली और बहुत सारा मैंने इसके अंदर डाला धनिया, वो सॉरी काफ़ी सारा मैंने इसके अंदर लहसुन और काफ़ी सारा मतलब मैंने इसके अंदर डाला ज़ीरा। आपने स्क्रीन पर देख ही लिया है कि मैंने कितनी कितनी चीज़ें क्या क्या मैंने यूज़ की हैं और मैंने इसके अंदर डाला नमक। नमक मैंने जो है ना चटनी के हिसाब से डाला है इसको बैलेंस करने के लिए। ऐसा नहीं है कि मतलब मैंने कुछ ज़्यादा डाला है। तो नमक जब भी आप दही फुल्की बनाएं या आ, किसी भी चीज़ के साथ में इसको खाएं तो उस हिसाब में जो है ना आप अलग से डाल सकते हो। और यहाँ मैं बना रही हूँ ये देखिए ग्रीन कुटी हुई लाल मिर्ची का, लाल मिर्चों का पेस्ट। तो ये मिर्चें जो है ना मैंने दरदरी ही रखी हैं। ये मिर्चें जो है ना मतलब ये जो है ग्रीन चिली का जो मैं पे, मैंने पेस्ट बनाया है दरदरा, तो ये मैंने इसलिए बनाया है कि जैसे कि हम बिरयानी बनाते हैं या चिकन पुलाव या पुलाव बनाते हैं, मटर पुलाव या किसी भी तरह का हम पुलाव बनाते हैं ना, तो उसमें बहुत ही ज़्यादा जो है ना ये काम आती हैं। और जैसे कि हम कीमा वगैरह बनाएं या कोई भी बहुत सारी रेसिपीज़ में जो है ना ये जो है ना ग्रीन चिली का पेस्ट जो है ना काम आता है। और जी अब मैं बना रही हूँ पकौड़ा प्रीमिक्स। ये बहुत ही ज़्यादा जो है ना यूज़फुल रहेगा। तो देखिए मैंने एक बाउल ले लिया है और साथ ही में जो है यहाँ मैंने सारे मसाले निकाल लिए हैं, वो मैं अभी बताऊंगी आपको। तो यहाँ देखिए मैंने एक कटोरी से थोड़ा सा कम मैंने धनिया, कुटा हुआ धनिया ले लिया है और उतना ही मैंने उसी की बराबर क्वांटिटी में मैंने लिया है कुटा हुआ क्या कहते हैं ज़ीरा। और मैंने हाफ करीब वन टेबल स्पून मैंने ली है अजवाइन और खूब बहुत सारी मैंने एक कटोरी ले ली है मेथी और हाफ कटोरी ही मैंने इसमें कुटी हुई लाल मिर्ची ले ली है और वन टीस्पून मैंने इसके अंदर डाली हींग और ये करीब मैंने वन टेबल स्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर और वन टेबल स्पून मैंने लिया है हल्दी पाउडर और नमक। इसको जो है ना इसको मेजरमेंट करने के हिसाब से मतलब इसको बैलेंस करने के लिए जो है ना इसको मतलब बैलेंस करने के लिए डाला है, इतना ज़्यादा नहीं डाला कि मतलब ये जो है ना पूरा हो जाएगा आपकी रेसिपी में। तो ये देखिए ये पकोड़ा मिक्स मैंने बनाकर रेडी कर लिया है और ये पड़ो पकोड़ा मिक्स जो है ना, पकोड़ा मिक्स जो है आपके पकोड़ों में जो है ना दस गुना ज़्यादा जो है ना खुशबू और टेस्ट लेकर आएगा और बहुत ही ज़्यादा जो है ना टेस्टी बनेगा। तो बस मैं इसको भर लूँगी अपने इस क्यूट से जार में। और इस ये जो है ना देखिए आप देख ही सकते हो, सच बता रही हूँ कि ये जो है ना पकोड़ा मिक्स अगर आप बना लेंगे ना तो आपके सभी पकौड़ों की ना जान है ये, सच में बहुत ज़्यादा जो है ना इसकी जो है खुशबू और बहुत अच्छी जो है ना मतलब खुशबू है और बहुत ही कुछ ज़्यादा इसका टेस्ट है। तो बस इस एक चम्मच से जो है ना हम पकौड़ों में बस एक चम्मच लेंगे और अपने किसी भी पकौड़े में आप डाल सकते हो। और बस उस पकौड़ों के हिसाब से आपको जो है ना नमक डालना है और बेसन, क्योंकि नमक जो है ना मैंने सिर्फ इस मसाले को बैलेंस करने के लिए डाला है, वो बहुत ज़्यादा मतलब मैंने नहीं ऐड किया है। अब बारी आती है जी लहसुन अदरक का पेस्ट बनाने की। तो ये देखिए मैं अदरक कट कर रही थी और क्योंकि ये जो है ना बिल्कुल न्यू नाइफ़ है तो ये बहुत ही कोई ज़्यादा तेज़ है। ये जो छुरी है ना बहुत तेज़ है और इसकी इससे जो है ना मेरी उंगली ही कट गई है। ये देखिए मेरी फिंगर कट गई है और खून जो है ना रुक ही नहीं रहा था। चार से पाँच बार मैं इसको वॉश करके आ, आ गई थी, लेकिन खून नहीं रुक रहा था, लगातार चल ही रहा था। फिर मैंने क्या किया, क्योंकि मुझे बहुत सारे काम निपटाने हैं और रोज़ा भी है मेरा और शाम की इफ्तारी की भी तैयारी करनी है, तो बस मैंने मेरे घर में ना टेप ऐसे ही रखा हुआ था, हल्के सा जो है मैंने कॉटन रखी इसके ऊपर और फिर टेप लगाया और फिर से मैंने अपना काम जो है ना शुरू कर दिया है। तो देखिए लहसुन अदरक जो है ना मैंने अच्छे से जो है इसका पेस्ट बना लिया है, पीस लिया है और इसको इसके अंदर जो है ना मैंने कुकिंग ऑयल भी डाला था, क्योंकि कुकिंग ऑयल डालने से क्या होता है कि हमारे लहसुन अदरक की जो शेल्फ़ लाइफ है ना वो बढ़ जाती है। और ये देखिए इसके इस जार के अंदर मैं भरूंगी और जब मैं इस जार में भरूंगी ना तो मैंने भर मतलब लहसुन अदरक का पेस्ट इसके अंदर भरने से पहले क्या किया कि मैंने कुकिंग ऑयल डाल लिया है और इसको डालकर जो है ना पूरे डब्बे में अच्छे से मैंने इसको फैला लिया है। अब मैं क्या करूँगी कि इसको जो है ना भर लूँगी लहसुन अदरक के पेस्ट पेस्ट को। तो इस तरह से क्या होता है कि हमारे जो हमारा जो ये लहसुन अदरक का पेस्ट है ना ये वन मंथ नहीं, आप इसको तीन से चार मंथ भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इसको मैंने फुल फिल कर लिया है और थोड़ा सा जो है ना मैंने कुकिंग ऑयल ऊपर से डाल लिया है। तो ये मैं क्यों कर रही हूँ इस तरह से इसको लॉन्ग टाइम तक चलाने के लिए, क्योंकि ऑलरेडी जो है ना एक डब्बा लहसुन अदरक का पेस्ट मेरा बना हुआ है, तो ये जल्दी से ख़राब ना हो इसलिए। तो आप भी अगर इसको लंबे समय तक चलाना चाहते हो, जैसे कि अगर लहसुन अदरक महंगा हो जाता है और मतलब बजट से बाहर हो जाता है, तो आप इस तरह से जो है ना बनाकर रख लीजिए। ये पाँच से छः महीने तक इस तरह से अगर आप बनाओगे ना पाँच से छः महीने तक चल जाएगा। सच बता रही हूँ, बिल्कुल आपका लहसुन अदरक का पेस्ट ख़राब नहीं होगा। आप इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करना। और इसको जो है ना आप चाहो तो फ्रिज भी कर सकते हो, आइस क्यूब्स जो ट्रे होती है उसके अंदर क्यूब्स बनाकर भी जो है इसको स्टोर कर सकते हो, या वैसे भी अगर अगर आप इसको फ्रिज में रख लें या फ्रीजर के ऊपर वाली शेल्फ पे रख लें तो तब भी ये ख़राब नहीं होगा। तो मैंने सभी तरह के आपको तरीके बता दिए, आप जिस तरह से इसको सेव करना चाहें तो उस तरह से कर सकते हैं। तो चलिए अब जो है ना बारी आती है गुड़ और इमली की खट्टी मीठी की चटनी। तो मैंने देखिए सारा जो है ना इमली का पल्प जो है वो निकाल लिया है और अब मैं बता रही हूँ आपको कुछ मसाले। तो मसालों में मैंने यहाँ लिया है लाल मिर्च पाउडर और ये क्या बोलते हैं कलौंजी, काला नमक, सफ़ेद नमक, ज़ीरा पाउडर और लिया है सॉल्ट पाउडर। थोड़ा सा मैंने इसमें लिया है गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला मैंने लिया है एक चौथाई चम्मच। और जो है थोड़ा सा मैंने देखिए फ्रूट कलर लिया है, रेड फ्रूट कलर। इससे हमारी जो चटनी का जो है ना एकदम रेड कलर आएगा और बहुत ही ज़्यादा जो है ना देखने में अच्छी लगेगी। तो मैं बता देती हूँ कि मैंने क्वांटिटी बता देती हूँ कि मैंने खट्टी मीठी चटनी के अंदर क्या कितनी कितनी चीज़ें डाली हैं। तो वन टीस्पून मैंने डाला इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून मैंने इसके अंदर अंदर डाला सौंठ पाउडर और वन टीस्पून मैंने डाला है भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने इसके अंदर डाला गर हाफ़ टी स्पून से भी कम, मतलब एक चौथाई चम्मच मैंने डाला इसके अंदर गरम मसाला powder, black salt half teaspoon और वन टीस्पून मैंने white salt white white salt मैंने इसके अंदर डाला। बोलते बोलते <laughs> ज़बान जो है ना बहक जाती है। और बस जो है चटनी मैंने रख दी है। अब बन चटनी तो मेरी बनकर मतलब बन रही है। जब तक चटनी बनती है तो मैं क्या कर रही हूँ कि मैंने ये ले लिए हैं जार। ये मैं काफ़ी दिनों से जो है ना मैंने मतलब वॉश वॉश करके जो है रख मतलब ला कर रखे थे। अब मैंने वॉश करके भी मैंने इनको रख दिया है। तो अब सभी जितने भी मसाले मैंने बनाकर तैयार किए हैं ना वो सारे इसके अंदर आ, मैं भर लूँगी। और ये मैंने पहले नहीं भरे थे क्योंकि जब हम आ, मसाले पीसते हैं ना, ग्राइंड करते हैं तो मसाले जो है ना गर्म हो जाते हैं, धुएँ निकलते हैं। तो इस वजह से जो है ना मैंने प्लेट्स ऐसे ही मतलब प्लेट्सों में करके जो है ना रख दिए थे ताकि ये रूम टेम्परेचर पर आ जाएं, ठंडे हो जाएं। फिर उसके बाद में मैं यहाँ इनको फिल कर रही हूँ, भर रही हूँ। तो बस देखिए मैंने ज़ीरा पाउडर, चाट मसाला पाउडर और अब मैंने भर लिया है गरम मसाला पाउडर। ये देखिए सारे मसाले ना कितने कोई देखने में अच्छे लग रहे हैं। और अब बारी आती है रेड चिली फ्लेक्स की, मतलब कुटी हुई लाल मिर्चों की भरने की बारी। तो देखिए कितनी अच्छे से जो है ना मैंने कुटी हुई लाल मिर्चें बना ली हैं। और ये इस तरह से ट्रांसपेरेंट अगर जार में भरो ना तो देखने में बहुत ही कोई ज़्यादा अच्छी लगती है। और इस चीज़ से ये पता भी रहता है कि हमारी चीज़ें कितनी हैं और कितनी नहीं, और ख़ूबसूरत तो लगती ही लगती हैं देखने में। और देखिए ब्लड ना मेरी उंगली से अभी भी निकल रहा है। और ये देखिए जब तक मतलब मैंने सारे मसाले जो है ना भरे तो अच्छे से जो है मेरी चटनी जो है ना मतलब अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। तो इसको गाढ़ी करने के लिए मैंने इसके अंदर डाला वन टीस्पून कॉर्नफ्लोर, पानी में घोल लिया था और वो घोल कर जो है ना मैंने अपनी खट्टी मीठी चटनी के अंदर डाल दिया है। और मिक्स करने के बाद में इसको अच्छे से बॉईल इसके अंदर दे दिया है। और मैंने कुछ हाफ कटोरी के बराबर मैंने इसके अंदर डाले ये जो चार मगज़ होती है ना ये।
तो मगज़ डालने से थोड़ा सा जो है ना इनका लुक बहुत जो है ना अच्छा सा आ जाता है, बहुत अच्छा लगता है, मतलब क्यूट लगती है हमारी चटनी देखने में। और बस चटनी जैसी ही अच्छे से जो है ना मेरी ठंडी हो गई, मैंने ठंडी होने के लिए रख दिया था। तो अब ये करीब ढाई तीन घंटे के बाद की क्लिप है, मैंने इसको अच्छे से ठंडा कर लिया। और ये देखिए ठंडी होने के बाद में ना इतनी गाढ़ी हो गई है, तो बहुत ज़्यादा थिक मैंने नहीं की है, फिर जो है ना ये जमी जमी सी हो जाती है। तो बस ये कंसिस्टेंसी जो है ना इसकी मुझे परफेक्ट लगती है। तो इस जो है ना कांच के मैंने जार में भर लिया है इसको चटनी चटनी को। और एक बॉटल ना मेरे पास में ही रखी थी टमाटो केचप की, तो इसको मैंने अच्छे से मैंने वॉश करके ना और इसका जो स्टिकर वगैरह है वो छुटा कर और मैंने इसको सुखा लिया था। और जो बची चटनी थी ना मेरी वो मैंने इसके अंदर भर लिए। तो ये मेरी जो चटनी है काफ़ी बहुत सारी बन गई है, मतलब ये मेरी ईद तक जो है ना चल जाएगी बहुत अच्छे से आराम से। काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में जो है ना मेरी बहुत सारी चटनी जो है खट्टी मीठी बनकर हो गई है रेडी। अब ये देखिए ये है दूसरे दिन की क्लिप। अब ये जो है ना मेरे शमी कबाब जो है ना मैंने फ्रीजर में रख दिए थे स्टोर करने के लिए। तो पहले तो मैंने ना इन डब्बों में भर कर रख दिए थे, लेकिन इनमें जो है ना अच्छे से जो है ना ये फ्रीज नहीं हो रहे थे। तो मैंने क्या किया, फिर इसको जो है ना चॉपिंग बोर्ड पर फैलाया इनको शमी कबाब को, और फिर रखे थे मैंने फ्रीज करने के लिए। तो अच्छे से ये फ्रीज हो गए हैं और अब मैं इनको जो है ना फिर से इन्हीं डब्बों में जो है ना फिल कर रही हूँ और फिर से फ्रीजर में इनको रख दूँगी। और जब भी मुझे ज़रूरत पड़ेगी सहरी हो या इफ़्तार, फिर मैं इनको जो है ना निकालूंगी और फिर इनको जो है फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए, और इतने कोई यम्मी, इतने कोई ज़्यादा टेस्टी हो गए थे ना कबाब कि दूसरे जो बॉक्स में रखे थे ना वो सारे फिनिश हो गए। मतलब <laughs> सहरी और इफ्तार में जो है ना शमी कबाब ही हम लोगों ने खाए। इतने कोई यम्मी, इतने कोई ज़्यादा टेस्टी लगे थे ना, बहुत ही ज़्यादा। तो आप इस तरह से मेरी रेसिपी की तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करना। मटर मैं लेकर आई थी बाज़ार से, तो वो भी मैंने छील कर जो है ना फ्रीज कर दी है। कभी भी मुझे ज़रूरत पड़ेगी तो मैं आसानी से निकाल कर जो है ना बना लूँगी। लास्ट में बिल्कुल आखिर आखिर में जो है ना रह गई थी शक्कर जो है बनने से। शक्कर बनने से क्या मैंने बाज़ार से नहीं मंगाई, मुझे आइडिया आया कि मैं शक्कर बाज़ार से क्यों मंगाऊँ। एक डब्बा, डब्बे के करीब मैंने चीनी ले ली और चीनी लेकर जो है ना ग्राइंड में डाली और इसको ग्राइंड कर लिया। और ये देखिए शक्कर जो है हमारी चीनी से ही शक्कर जो है ना घर पर ही बनकर हो गई है रेडी, जो कि हमारी चाट में बहुत ही ज़्यादा ना काम आएगी। तो देखिए शक्कर और गरम मसाला पाउडर, ज़ीरा पाउडर और गरम जो है सब कुछ मतलब हमारा अच्छे से रेडी हो गया है। अब जो है ना इफ़्तार बनाने में हमें बहुत ही ज़्यादा जो है ना आसानी रहेगी।
तो बस ये देखिए सब चीज़ें जो है ना मैंने अपने जो है ना किचन में लगा दी हैं अच्छे से जो है ना जार को मैंने सेट कर लिया है। और आप देख ही रहे हो कि लुक हर मसाले का कितना कोई अच्छा आया है। और सच में ये सारे मसाले ना बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार हैं, बहुत ही कोई ज़्यादा टेस्टी हैं। तो एक बार आप ना इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। अच्छा, सब रेसिपी आप जो है ना सारी चीज़ें एक बार या एक साथ मत बनाइएगा, टाइम निकाल कर जैसे जैसे आपको टाइम मिले तो वैसे वैसे एक एक चीज़ को जो है ना हर रोज़ बनाकर रख लीजिए, जो कि आपके कामों को बहुत ही ज़्यादा आसानी आसानी मतलब करेगा। ये बहुत आपको आसानी हो जाएगी और आपका टाइम बहुत ज़्यादा बचत बचेगा, टाइम की बचत होगी और आपको इबादत करने का ना बहुत सारा टाइम ज़रूर मिलेगा। तो जी बस देखिए सारी चीज़ें मैंने जो है अच्छे से सेट कर दी हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।